नमस्कार दोस्तों, जय श्री राम, हर हर महादेव। दोस्तों, अगर आप अपनी लाइफ में कुछ नया सीखना चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। दोस्तों, कई पौधे ऐसे हैं जिन्हें घर में लगाने से दौलत तो नहीं आती, पर भूत प्रेत आत्माएं जरूर खिंची चली आती है और परिवार में दो हिस्से भी करा देती है। इसीलिए इन पौधों को लगाने से बचें। दोस्तों, वैसे तो पेड़ पौधे न केवल वातावरण को शुद्ध करते हैं, बल्कि उससे नकारात्मक शक्ति और गलत ऊर्जा भी दूर हो जाती है। लेकिन अगर हम आपसे कहें कि कुछ ऐसे भी पौधे होते हैं जिन्हें घर में लगाने से नकारात्मक ऊर्जा भी खींची चली आती है, तो इस बात पर आप बिल्कुल भी यकीन नहीं करेंगे। लेकिन यह बात भी सच है कि Vastu Shastra में सही और गलत पौधे को भी लगाने के लिए कहा जाता है, जो कि आप नहीं जानते। आप तो बस इतना जानते हैं कि हर पौधे को लगाया जाता है, जो कि यही गलती आप पर भारी पड़ जाती है। मेरे साथियों, आपको बता दें, जो लोग अपने घर में गलत पौधों को लगा लेते हैं तो वहां पर धन की हानि के साथ-साथ परिवार भी टूटकर बिखर जाता है। तो ऐसे में जानते हैं कि वो कौन से ऐसे पौधे हैं जिन्हें घर में भूल कर भी नहीं लगाना चाहिए। तो आइए जानते हैं उन पौधे के बारे में। लेकिन दोस्तों, उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि वीडियो को लाइक जरूर करिएगा और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो दोस्तों, नंबर एक है इमली का पेड़। जो लोग अपने घर के अंदर इमली का पेड़ लगाते हैं तो वहां पर काफी संख्या में नकारात्मक ऊर्जा होने के पूरे पूरे सबूत मिलते हैं, जो आपको रात होने पर इस बात का भी एहसास करा सकते हैं कि इमली के पेड़ पर कई सारे भूत प्रेत और आत्माओं का साया एक साथ होता है। दोस्तों, ऐसा माना जाता है कि जहां पर इमली का पेड़ होगा तो उसके आसपास घर बनाना मतलब बर्बादी को न्योता देने के बराबर है। इसीलिए इन पेड़ पौधों से दूर रहें। अब नंबर दो पर है मेहंदी का पौधा। दोस्तों, कई लोग ऐसे हैं जो अपने घर के अंदर मेहंदी का पौधा लगा देते हैं, जो कि Vastu Shastra में इसको घर में लगाना अपनी खुशियों को भंग करने के बराबर है, क्योंकि ऐसा माना जाता है कि मेहंदी के आसपास हमेशा बुरी आत्माएं भटकती रहती हैं और जहां भी यह पौधा होगा वहां पर खुशियां कभी नहीं आती, हमेशा आपको अशांति ही देखने को मिलेंगे। दोस्तों, अगर आप मेहंदी का पौधा लगाना ही चाहते हैं तो अपने घर से थोड़ा दूर लगाएं, घर के अंदर तो भूल कर भी नहीं लगाएं। अब नंबर तीन पर है कांटेदार पौधे और कपास का पौधा। दोस्तों, ऐसा माना जाता है कि जहां पर कांटेदार पौधे लगे होते हैं, यानी नागफनी, तो वहां पर चुंबक की तरह नकारात्मक ऊर्जा खींची चली आती है और उस घर में कलह क्लेश जमकर होती है। महाभारत उस घर में लगता है जो लोग कपास का पौधा अपने घर के आसपास भी लगाते हैं, जो बहुत ही अशुभ माना जाता है। इसीलिए इन सभी पौधों से हमेशा हमें बचना चाहिए और वही तुलसी की पूजा आराधना सेवा करने से घर में सुख समृद्धि आती है और भगवान श्री हरि विष्णु और मां लक्ष्मी की कृपा मिल जाती है।
वही सुबह तुलसी में जल देना, शाम को घी का दीपक जलाना बहुत ही शुभ माना जाता है। दोस्तों, तुलसी का पौधा जिन घरों में होता है तो माना जाता है कि वहां वास्तु दोष नहीं होता। ध्यान रखें कि घर के उत्तर पूर्व कोने में ही तुलसी के पौधा को लगाना शुभ माना जाता है। तो मेरे साथियों, अगर आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और कमेंट्स में जय लक्ष्मी माता ज़रूर लिखिएगा।